उज्जैन हम आपको लिए चलते हैं। देखिए तमाम मेहमान हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए। महंतगिरी वेदांत दास जी महाराज हमारे साथ उज्जैन से इस वक्त जुड़े हुए हैं। वेदांत दास जी महाराज, जय श्री राम। प्रणाम करते हुए सबसे पहले तो आपका स्वागत, और इसके साथ ही मैं चाहूंगी कि बहुत मुश्किल होगा लेकिन आज के इस पावन पवित्र दिन को आप अपने शब्दों में पिरोकर जरा हमारे दर्शकों के सामने रखिए कि किस तरह की अनुभूति, क्या अनुभव आप आज कर रहे हैं।
जय श्री राम। जी जी जी। सबसे पहले तो महाकाल की धरा से भगवान श्री राम जन्मभूमि को मैं साष्टांग प्रणाम करता हूँ। उसके बाद भगवान राम की जो प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, भगवान राम हमारे राष्ट्र के आत्मा हैं और लगभग 1528 के बाद और 4 लाख बलिदान के बाद ये जो दिव्य भव्य अति भव्य राम मंदिर हो रहा है, प्राण प्रतिष्ठा जो हो रही है, इसमें हम सब प्रसन्न हैं और पूरा भारत इसमें अग्रसर होगा, ऐसा मेरा मानना है। और पूज्य श्री नित्य गोपाल दास जी महाराज, माननीय श्री मोदी जी और योगी जी की संकल्प शक्ति के कारण, विश्व हिंदू परिषद आरएसएस और जगत गुरुओं के संकल्प शक्ति के कारण ये सब संभव हो सका है। और भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा अर्थात राष्ट्र की प्राण प्रतिष्ठा हम लोग साधु समाज ये मानते हैं और हम अत्यधिक उत्साहित हैं कि पूरा राम, पूरी अयोध्या बहुत सुसज्जित है मोदी जी के संकल्पों के कारण, योगी जी के संकल्पों के कारण। और डॉक्टर हमारे Madhya Pradesh के डॉक्टर मोहन यादव जी ने भी लड्डू महाकाल की धरा से भिजवाए हैं, तो हम बहुत आनंदित हैं, अभिभूत हैं और बहुत आनंद की अनुभूति हम लोग कर रहे हैं। जी
महाराज जी बिल्कुल, आज इतना बड़ा महत्वपूर्ण ये ऐतिहासिक दिन है। कहा यह जाता है कि जब भगवान राम का जब जन्म हुआ था, ऐसा कथाओं में सुना है हमने कि जब भगवान राम का जन्म हुआ था तो उस वक्त भगवान सूर्य ने जो अवध की जो कौतुक छटा देखी तो उसको देखकर वो अपनी चाल भूल गए थे और आज भी अभी तक धूप नहीं निकली है।
जी हाँ, संभवतः ऐसे रामचरितमानस में बताया है कि एक महीने की रात रात हुई थी जब भगवान का जन्म हुआ था, और आज भी हम वही पल देख रहे हैं कि अभी भी सूर्य की छटा हम लोग सब देख पा रहे हैं। जी
बिल्कुल, और एक बड़ा ये महत्वपूर्ण है। अच्छा, इसको सनातन से लेकर अगर हम देखें, क्योंकि सनातनों को लेकर राम सनातन में सबसे बड़े हैं, सबसे ऊपर हैं। सनातन के अलावा जिस तरह से ये कहा जाता है कि भगवान राम ने पूरे विश्व को एक पाठ दिया है, एक सीख दी है, इतना बड़ा ये माहौल है सनातनियों के साथ साथ पूरे देश को और किस तरह का एक संदेश इस भव्य कार्यक्रम के जरिए जाता है, क्योंकि लड़ाई भी हमने लड़ी, लड़ाई लड़ने के बाद उन्हें एक बार फिर से स्थापित किया जा रहा है, लेकिन इतना जो दौर रहा, मुगलों ने शासन किया, अंग्रेजों ने शासन किया, वो मैटर सुलझ नहीं पाया, लेकिन आज वो एक महत्वपूर्ण पल आ रहा है। तो किस तरह से इस पूरे इतिहास को हम देखें?
देखिए, मैं तो ये मानता हूं कि राम की प्राण प्रतिष्ठा होना भारत को, विश्व को एक सशक्त मार्ग प्रशस्त करता है कि भगवान की राम, राम जी की रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होना अर्थात पूरे विश्व को शांतिमय का वातावरण बनाना, ये हिंदुओं की आस्था, हम तो ये लोग मानते हैं।
जी लेकिन लेकिन एक संदेश लोगों को जाना चाहिए कि जिस तरह से एक सनातन के जो अग्रज हैं भगवान श्री राम, उनका जब आज प्राण प्रतिष्ठा किया जा रहा है।
जी। जी।
अच्छा, कहावत ये भी है या कहते ये भी है कि जैसे हमें बताया गया कि जब प्राण प्रतिष्ठा की जाती है तो आंखों पर अभी जो मूर्ति है, बाल रूप की मूर्ति है, उस पर पट्टी बांध दी गई है। तो महाराज जी, बताया ये जाता है कि एक शीशा सामने रखा जाता है और जब पट्टी खोली जाती है तो सबसे पहले दृष्टि उस शीशे पर पड़ती है।
जी। हाँ जी जी, रखा जाता है
किस तरह की ये पूरी प्रक्रिया रहती है?
और वो सीता शीशा फूट जाता है।
जी,
हाँ, देखिए, जब भगवान की प्राण प्रतिष्ठा होती है तो प्राण प्रतिष्ठा के पश्चात मंत्रोच्चार इत्यादि जब समस्त विधि संपन्न हो जाती है और उसके बाद जब आँख की पट्टी खोली जाती है और सामने जो आचार्य रहते हैं वो शीशा रखते हैं और वो शीशा अचानक फूट जाता है, तो शास्त्र में ऐसा माना जाता है कि अगर वो शीशा फूट गया तो भगवान राम के प्राण इसमें विराजित हो गए हैं, ऐसा माना जाता है।
बिल्कुल
यानी कि ये ये जो प्राण प्रतिष्ठा का कहते हैं जया, यही महत्व है कि जब सामने जो मूर्ति है उसमें प्राण फूंक दिए जाएं तो प्राण प्रतिष्ठा आज ये पल होने वाला है।
जी,
निश्चित तौर पर वेदांत महाराज जी, लेकिन आपसे ये भी समझना चाहेंगे, बिल्कुल प्राण प्रतिष्ठा की प्रक्रिया उस समय भी हम समझेंगे जब ये पूरी प्रक्रिया शुरू होगी, वैदिक मंत्रोच्चार के साथ जब अनुष्ठान होगा तो वो प्रक्रिया भी हम समझे समझने की कोशिश करेंगे।
वेदोक्त मंत्र के माध्यम से। जी।
लेकिन ये हमेशा से ही कहा जाता रहा है, अगर हम त्रेता युग की बात करें, प्रभु श्री राम के युग की बात करें, तो ये माना जाता है कि न्याय के लिए कानून का पालन करना बहुत जरूरी है। प्रभु श्री राम हमेशा से ये सिखाते रहे और उनके कई जो काम थे, जो कारज थे, उनमें हमने देखा है कि किस तरह से उन्होंने कानून का पालन करते हुए न्याय की इस प्रक्रिया को पूरा किया।
जी।
इसे आप कैसे देखते हैं? और आज क्योंकि जो अयोध्या के राम मंदिर का निर्माण हो रहा है वो भी कानून की प्रक्रिया के तहत ही हुआ है।
जी। जी। देखिए, हमारे भगवान राम इतने मर्यादित हैं, इतने कानून के मानने वाले हैं कि उनके पिताजी ने भगवान राजा दशरथ ने सिर्फ संकेत दिया कि आप वनवास चले जाओ, तो उन्होंने इतने जिस अयोध्या को, जिस अयोध्या का राज्य प्राप्त करने के लिए इंद्र इत्यादि भी इच्छुक रहते थे कि हमको ये अयोध्या का राज्य मिल जाए, उसको त्याग करके वो चौदह वर्ष वनवास चले गए।
जी।
तो भगवान हमारे राम भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम जो हैं वो कानून के सर्वोच्च मानने वालों में से हैं।
बिल्कुल, और वो संदेश भी देते हैं, उनके जो कारज है वो यही संदेश देते हैं।
जी
वेदांत महाराज जी आप बने रहिएगा, बिल्कुल आप बने रहिएगा, आपसे आगे भी हम चर्चा को जारी रखेंगे।
हाँ, बिल्कुल संदेश जी जी।
तो अयोध्या में श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा और कुछ ही देर का समय है, अब से थोड़ी देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी अयोध्या की इस पावन नगरी में कदम रखने वाले हैं।